आज हम MPD जिसको हम चिटकी, सरन, सून, लंगडी टांग या मिडियल पटेलर डेस्मोटोमी बोलते हैं इसके बारे में डिटेल से जानने वाले हैं बहुत कम लोग जानते हैं बिमारी के बारे में तो आज हम आपको इसको एक छोटा सा उप्रेशन होता है उसको करके दिखाएंगे और यदि आप यह सिखना चाते हैं तो हमसे जूट सकते हैं यदि आप MPD का operation शिखना चाते हैं तो इस screen पर जो number दिखाई दे रहा है आप इस पर संपर्क कर सकते हैं, हमसे जूड़ सकते हैं, call करके बात कर सकते हैं, तो आज हम MPD का detail operation आपको बताने वाले हैं, तो आप वीडियो में अंतितक बन रहे हैं, यदि आप हमारे इस channel पर नए हैं, तो आप इसी तरह की वीडियो पाने के लिए इस channel को subscribe जरूर करें, देखिए यह जो गाई दिखाई दे रहे हैं, इसके एक पेर में है यह समयशा जि देखिए हलका हलका दिखाई दे रहा है दिन में, परसु मालिक का कहना है कि इसको सुबह बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, पेर मुर्ता नहीं है, लंगड़ा हो जाता है, तो आज हम इसको संपूर्ण टीट्मेंट आपको बताने वाले हैं, देखिए ऐसे case को आप जब करवा रहे हैं, यही इसी पेर को अच्छी तरीके से साब कर रहे हैं, लिगामेंट को पालपेट कर रहे हैं, हम इनको दिखा रहे हैं, कि लिगामेंट को ऐसे पालपेट करते हैं, इस तरीके से यदि आप सीखने आते हैं, तो आप भी हम पारे पास सीखने आ सकते हैं, यह दोनों नए डोक्टर से नई ट्रेनिंग कर रहे हैं और नए हैं फिल्ड में इसलिए इनको हम MPD सीखा रहे हैं और बहुत आसान है यदि आप एक बार उस लिगामेंट को पालपेट कर लेते हैं कट कर देते हैं तो आपका मनोबल बढ़ जाता है आपका आत्म विस्वास बढ किते हैं और इसे काम को करते हैं तो बहुत गंबिर समयशा हो सकती है और पासु खराब हो सकता है यह देखिए एक डोक्टर साब हमारे जो साथ में यह इसको लोग जाइलाजिन जो रहता है वह आई वी दे रहे हैं यह देखिए और दूसरे को हम लिगामेंट पालपेट कर रहें यह देखिए इसमें हम 0.5 ml जाइलाजिन यह वेन में आई वी देंगे यह लगाने से पसु क्या है पेर नहीं उटाएगा और पसु नसे में हो जाएगा जिससे हम इस लिगामेंट को आसानी से कट कर पाएंगे और यह सिखने वाले हैं इनको कहीं किसी तरह की नहीं आएगी इसलिए हम इसमें 0.5 ml यह देखिए इस तरीके से यह खूद ही दे रहे हैं यह नए पैक्टिशनर है तो यह देखिए इन्हों आसानी से लगा दिया कहीं किसी तरह की दिक्कत नहीं आई और बिल्कुल एक ही बार में इन्होंने आईवी कर दिया यह जगे होता है और इसी जगे हमें कट करना रहता है यह देखिए हम अपने हाथ से इनका हाथ पकड़ कर उस लिगामेंट को पालपेट करना बता रहे हैं कैसा लेता है लिगामेंट किस जगे से हमें उसको पकड़ना है और कैसे उसको काटना है यह देखिए इस तरीके से हम बता रहे हैं बिल्कुल नए हैं अब हम इनको ब्लेड देंगे 11 नमबर जो ब्लेड आती है सर्जिकल ब्लेड देंगे और ये खूद उसको ट्राइ करेंगे हमने इसको पहले पालपेट करना बता दिया है एक बार और हमने बता दिया है अब ये देखिए खूद ही उस लिगामेंट को कट कर रहे हैं हम इनसे दूर खड़े हैं बस इतनी देर का काम रहता है और लिगामेंट कट हो जाता है खड़े खड़े में और ये देखिए पसू गिर गया इसके बाद हम इनको ये देखिए एक बार और बता रहे हैं ये देखिए इस तरीके से ये खुद उसको चेक कर रहे हैं ये देखिए यदि लिगामेंट कट हो जाता है तो महाँ पर गड़ा बन जाता है और हमें पता चल जाता है ये देखिए इस तरीके से इन्होंने बिल्कुल आसानी से उस ligament को cut कर दिया और ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से इन्होंने cut कर दिया और न किसी तरह का blood आया और न किसी तरह का पसुओं को दर्द हुआ पहुत ही सरल operation है ये देखिए दूर हो गए और जो इनके साथ में थे उनसे पालपेट करके बता रहे हैं कि इस तरीके का गड़ा बन जाता है और इसे ligament को cut करना रहता है ये देखिए इन्होंने पेर भी छोड़ दिया अब हम इसको चला के देखेंगे कि पसुओं में पूरी तरीके से ligament cut हुआ या नहीं अब हम इसको चला के देखेंगे तो आपको पूरी तरीके से पता चल जाएगा ये देखिए हम इस पसुओं को आपको चला के दिखाएंगे हम चेक कर रहे हैं और उसके बाद आपको पूरा वीडियो बताया जाएगा यह देखिए इनको हम फिर बता रहे हैं यहाँ पर गड़ा बन जाता है तो यह देखिए इस तरीके से हम यह लिगामेंट इनसे पालपेट करवा रहे हैं यह देखिए इस लिगामेंट को इस तरीके से पालपेट करके गड़ा बन जाता है और कहीं रे जाता है तो हम इनको ये भी सिखा रहे हैं कि आप 11 नंबर ब्लेट को लेके वापस उसको डूंडेंगे और उसको इस तरीके से आसानी से कट कर देंगे तो हम इनको वो भी दिखा रहे हैं कि यदि थोड़ी बहुत रे जाती है पालपेट कर रहे हैं उसको आसानी से और ये देखिए ये भी उसको ढूंड रहे हैं यदि रह जाती है तो उसको उसी समय कट कर दिया जाता है बिल्कुल आसान सर्जरी है यदि आप एक बार यह सीख जाते हैं तो बहुत बढ़या रहता है पसु को भी दिक्कत नहीं आती है कई दिनों से पसु परहसान रेते हैं वो भी पूरी तरीके से ठीक हो जाएंगे यह देखिए इस तरीके से यह उसको चेक कर रहे हैं और बिल्कुल बहुत बड़ा सरजरी है यह देखिए इस तरीके से थोड़ी सी बज गई थी तो उसको एक बार और कट करेंगे बिल्कुल नए हैं पहली बार कट कर रहे हैं इसलिए हो जाता है एक बार में कट हो जाता है खड़े-खड़े में यह देखिए इन्होंने आसानी से कट कर दिया और बिल्कुल पसु भी गिर गया यह देखिए बिल्कुल आसानी से कट हो गया है अब हम इसको इंजेक्शन लगा रहे हैं दर्द के लिए हम इसमें इंजेक्शन लगाएंगे मेलोक्सिकेम, पेरासिटामल और अगला इंजेक्शन हम इसमें इंजेक्शन लगाएंगे हम इसमें दो इंजेक्शन देंगे एक दर्द के लिए लगाएंगे और दूसरा एंटिबाटिक लगाएंगे कहीं पसु को दर्द सुजन ना हो इंफेक्शन ना हो इस तरीके से आप को इस तरीके से इंजेक्शन लगाना है यह देखिए इसमें इंजेक्शन से बहुत बड़े रिजट देखने को मिलता है पसू को धर्द नहीं होता है और यह देखिए बिल्कुल जादू रिजट देखने को मिला है पसू खड़ा होके चलने लगा है पूरी तरीके से पसू को रिलेक्स मिल गया है और बहतरी पेर में दिक्कत आती है तो इस तरीके से यह देखिए पसु दोड़ने लगा है जहां जटके देखकर चल रहा था पूरी तरीके से रिलेक्ष हो गया है और यह देखिए दोनों नए डोक्टर इसको चला के देख रहे हैं इन्हों नहीं कट किया है और यही चला के देख रहे तो फिल्ड में यदि यह जाएंगे तो इनको इसे केस मिलेंगे तो उसमें किसी तरह की दिक्कत ना हो स्यों चेक कलने तो अच्छा रहता है यदि आप सिखने जा रहे हैं कहीं तो आप स्यों उस पसू का लिगामेंट कट करें तो आपको आसानी होगी वरना घर जाने के आपके सौम ने हैं दोड़ने लगा चलने लगा और कहीं किसी तरह की दिक्कत ना ही असा करता हूँ आपको यह विडियो पसंद आया होगा यदि विडियो पसंद आया हो तो विडियो को ज़दा से ज़दा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें झाल